हलो, मैं हूँ संदी मैं हूँ संदी जोसप हम पहले भी मिल चुके हैं न मैं आपके हस्पिताल में कई बार आया हूँ ओ, एन राई हैं आप हाँ, जी हाँ, और मिसिस रीना सनी जोसफ वैसे तो वो मेरी पतनी है, क्या बात है मेरी वाइफ की डिलिवरी आपकी मिसिस ने अटेंड करी थी बॉस कहा है सुभई उनसे मेरा परीचे हो गया था वो खाने से पहले पेट खाली करने के लिए गया है तुम शादी शुदा हो? जी हाँ मैं शादी शुदा हूँ मेरा एक बेटा भी है और बताइए वो आप भी हमारी तरह फैमली मैन है गुड आफ्टरनूम सर गुड आफ्टरनूम इंडियन ब्रेकफास्ट केरला फूड जस्ट फाइव मिनिट्स एक और आदमी को आना है सब कामन है क्या खाओगे यहां के फूड में खासियत है मैं अकसर यही पर आता है तो फिर तुम्ही आउडर कर दो गुमांस को छोड़के कुछ भी पेट खाली हो गया गुमांस को छोड़के कुछ भी खाने करें तयार हूँ फ्लेस दा ओडर यह मेरे नए दोस्त के उपर निर्भार है अच्छी बात है कई सालों से टेस्ट के पीछे भागते आ रहे हम लोग चिकन फ्राई के साथ सब के लिए रोटी एक फेश फ्राई मेरे लिए अच्छी तरह तलना सफर के दावरान खान पान के मामले में भी हम लोग बहुत ही स्ट्रिक्ट है हमारी तरह संदीब तुमने ध्यान दिया एक ही डिश को जब कई शेफ बनाते हैं तो उसके टेश ही कुछ अला गए यस हाथ का कमाल है और यहाँ के शेफ के हाथों में कमाली कमाल है थैंग आड हम साही जगह बना आ गए है कई बार टॉयलेट के अंदर सोने की भी नबद आ गए थी सुप अगजिए देशी मुर्गी है मता आगया टेस्टी है, लेकिन देसी मुर्गी मत समझना ये देसी है इसके साथ सावर करते वे, मुझे कितने सालों के पता है मगर कभी-कभी ये आद्मी बोर करते था तुमने कुट्टे का गोश्ट खाया है क्या? नागलान की बात है, ये भी मेरे साथ था अग्याद टेस्ट कुछ अजीब था, लेकिन मज़ा आगया, भर पेट खा लिया जब पता चला कि कुट्टे का गोश्ट है, तो जो भी खाया वो बाहर आगया अभी वो सब किसलिए बोल रहे हो? हर एक टेस्ट का आनन्द हमें लेना ही चाहिए इड़ा सोच के देखो, यहां भोजन में मेंड़क का अक्रोच या साप मिले तो समसे खड़ी हो जाएगी मगर चेन के बाजार में, जैसे यहां मौंगफली वगरा बैस से हैना बैस से, साप मेंड़क में मसाला भरके, फ्राइ करके रख देते हैं मों से लाट अब क्याएगी क्या हुआ, कुछ नहीं, आप लोग खाईए हड़ी भी साफ्ट है अरे, उसे क्या हो गया? कारण तुम्ही हो, मेंड़क, काक्रोच और फिर साप, जो कुछ खाया है वो बाहर आजाएगा हम, गाया गाम से क्या हुआ अजर, वो खाया भी ने चले गए, फूड में कोई प्रॉब्लम है नो, फूड तो नमबर वन है, ये सब आटिटूड का सवाल है मा कुटे के गोश्ट के बारे में उनसे बोल रहा था कुटे का गोश्ट? बास ऐसे ही हैं, कभी कभार हमें इरिटेट कर देते हैं लेकिन कभी हमसे बिछडेंगे नहीं उन्हें कोई जल्दी समझ नहीं सकता है बहुत बड़ा पेटू है मन में कोई खोट नहीं है दुनिया रंग-रंगी ली उनका एक ही वीक पॉइंट है खुबसूरत इतलियां वो क्यूँ? देखा ना, आज उस तितलिय के साथ वो आ रहे मेरे वज़े से परिशान होगी होगी जूट मत बोलो उसकी भरपाई करने का फैस्रा कर लिये मैंने एक ऐसा टेस जिसे आप लोगने कभी चिका नहीं होगा यात्रा लंबी है क्या बलती हो? अरी रडी? वाई नॉट? जरूर चलेंगे वो कौँ सा टेस्ट है जो तुमने बताया नहीं? है यार, तुम नहीं समझोगी स्टार होटलों को छोड़ कर गली की उस छोटी कुटिया में ये कहानी है या कविता? हलो, मैं कहानी ये कविता नहीं बॉल रहा हूँ वो खाने से मनुष्टी का जीवन सफाल होगा और उसे जमीन पर बैठ करी खाना पड़ता है ऐसी बाते तो किसी भी गूफा में जाने के लिए तैयार हूँ और तुम? जगे है कहा? 10 साल के उमर में मैं वहां गया था हम लोग डूंड लेंगे तोरी प्राब्लम नहीं ना? नो प्राब्लम लेकिन पहुंचना होगा मुझ भे चोड़दो येलो संदीप अब चलते है हुम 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 आज तक मुझे ये समझ में लिया है कि आपके कमरे में जो वह पठाका आई तो आप भागे क्यूं भै बरसों से मैं इनके साथ रहकर देख रहा हूं न संदीप तुम्हें पता है सर्द रात में लॉस वेगास के उस कसीनों में एंजेलीना जोली बर्थडे सूट में आकर डांस करने लगी तो हमारे बास नदारत इस सत्य को ठुकरा नहीं सकते एंजेलीना जोली वो भी बर्थडे सूट में ओ माई डियर बास मगर हमारे बास की पसंद तो फिलिपिन सुंदरी ही है वही उनके लिए सब कुछ है एक मिनट गवाए बिना बास वहां से भागे वाई विकास एंजेलीना जोली से भी वो ज्यादा सुंदर थी ओ काश ऐसा होता तो कितना मजा आता है ना बास लेकिन वहां रेप नहीं हुआ बड़ी अजीब कहानी है है ना बास बास वो कहानी आप बताएंगे या फिर मुझे नहीं लगता कि उस कहानी में कोई दम है ताकि संदीब को भी हमारे बारे में कुछ आईडिया मिले बोलने में कोई हर्श तो नहीं अगर तुम्हें उससे कुछ फ़ईदा होने वाला तो बेशा कह सक्यों उसके बाद अपना फ्राश पैक पे उसी जोश से कहते हैं आपके वो फिलिपिन लड़की के बीच में क्या संबन थे ये बताएंगे वो सब मैं तुम्हें बताओंगा 18 साल की उमर में बास दुबई नामक महानगर में पहुँचते हैं संदीप जब मैं 13 साल का था तब एक एक्सरेंट में मेरे माता फिता खुजर गए उसके बाद मैं अपने मामा के साथ रहने लगा माबाब के साथ आश अराम से रहने वाला मैं जब दुबाई में बागान में काम करने के साथ साथ भूका सोधा था तब ये हाता हुआ मामा जी मेरी बाउत बिटाई कर दे थे और उसी मामा ने मुझे दुबाई भी बेज दिया तब जाके मामा की अकल खुली होगी वो तो सस्पेंस है दुबाई में रहते समय ही फिलिपिन्स की वो बम पठाखा बॉस से मिलने आई उसकी उमर? क्या मुझे लिफ्ट देंगे? कहां जाना है आपको? जोन वरी, मैं रास्ते में उतर जाओंगी बाहर ठंड पड़ रही है और फिर यहां हम लोग दर नहीं को चौह जाओ तुम लोग मेरे साथ कुछ करोगे इसका मुझे डर नहीं है जमाना खराब है I don't mind being raped I don't want any arguments साँचचचच के? Cigarettes? No thanks Okay Sandi क्या है बस? ए तुम पीछे वादिर्जा तुम तीनो काफी परिशान हुआ तुम तीनो काफी परिशान हुआ यह आपकी सोच है नो यही सच है यू वे मेकिंग सच राकट वेन यू केम अलॉंग और जैसे ही में अंदर आई तुम लोग साइलेंट हो गए एक नरभक्षी औरत के बारे में बात कर रहे थे क्या वो बॉस क्या बात है आदमी कमास में निखाया नहीं Towards but I have killed Not once but several times नाइ टेप्ड इस अर्सोंन और खेस? यू में अभशन? हम, यह, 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 यह. क्या हम यहां खाएंगे? यहां से खरीते हैं, और खाएंगे कहीं और? मा उतरता हूँ, और आज कर स्पेशल क्या है देख के आता हूँ. सुनिये, आपको कोछ चाहिए क्या? सुरी, नाम क्या बताया? मेरा. मेरा, तुमें क्या चाहिए बोलो? नो, नो, थैंक्स. सब के लिए खरीदिये, बोस. अच्छा. तुम बोस को बहुत इरिटेट कर रही हो? अ, मी? वाई? और हम लोग उसी के बारे में बात कर रहे थे. अबाउट दे कैनबेल वुमिन? क्या मैं भी सुन सकती हूँ? तो क्या हुआ? जब बोस दुबई की बात कर रहे थे, तब हम लोग रुख गए. वहाँ शेक के घर में बोस का बहुत अच्छा स्वागत हुआ था. अनाद भाणजे को बंधुआ मजदूर बना कर रखने वाले, उनके वो मामा, प्रैस्चित की आग में जल रहे हैं, ये सोचते थे बास, काम कुछ ज़्यादा था नहीं, उपर से अच्छा भोजन, ऐसे जी रहे थे तब उनकी जिन्दगी में, वो पटाखा फिलिपाइन स सुंदरी आ गई, बास को उसकी भाषा का ग्यान नहीं, फिर भी दोनों एक दूसरे के करीब आ गए, इसके लिए भाषा की क्या ज़रूत है, और फिर, और फिर क्या होना है, परमानंद, बास उसके कमरें पहुँच गया, उसके रूम में, ओ माइगाड, फिर, वो नंगी ह हो गई बास के सामने, हवा की तरह, क्या बोलते हो, जल्द से जल्द यहां से जाने के लिए बोल रहते हैं, वो दुखानदार, ऐसी क्या बात है, पिछले चालिस दिनों में, यहां छे टुरिस्टन को मार दिया गया, और आखरी कतल परसों हुआ था, और कातिल का कोई शु माल चोरी नहीं हुआ, इसलिए चोरी के लिए खुन नहीं हुआ, यह साफ हो गया है, और अल देट वर में, राइट? जो जगह आपने चुनिये, वो बहुत ही ब्यूटि फुल है, करेंग करेंग कर रप तुम्हारे सामने इसे बाहर निकालो या नहीं यह सोच रहा था असाहनिया बद्बू यह भी बद्बू फैलाती है बच अरे नहीं हमें तो कोई बद्बू नहीं आ रही मेरा यही है तुम्हारी प्रॉब्लम और हर मर्दों की ओ यह इत्मिनार्जिया खाने के लिए नहीं देगी पत्तमीर तुम्हारे सरीर के उस खुसबू को हम मैसूस कर पा रहे हैं क्रेश के यहारे आर श्यूस्ते तुम्हारे नहीं यह विएर्टिस तुम्हारे रहे हैं यह रहे विए्ड़े विए्टश लर्र ऑन्र देख़ टूर्टिस्टबू What a pity. Boss, नहीं खाएंगे क्या? सुनो, सो गया तो प्राब्लम होगी. तुमने ये नहीं बदाए, तुम कहां जा रही हो? चुपचाब खाओ ना. तुम्हारा मूड है तो तुम भी हमारे साथ जॉइन हो सकती हो? ऐसी आतर जिसकी लंब्यू मनी. चलो संदीर. जूजाए जूजाए जूवाँ अर्चिछ मनाए. रही हो जूजाए तुम्हार जूजाए तुम्हारा मूड जूजाए जूजाए हो? तो गया है जिसे सोब जो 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 बुराब शकुन है यह हमाने रशा करो हम पर करपा कीजिए अब हम आगे सफर नहीं करेंगे कल सुबह होते ही चलते हैं वही अच्छा रहेगा ठेका वही अच्छा रहेगा oh god this guy is trying to keep you together with glue you think with me around it would be better for you not to sleep If we are staying awake, then why can't we talk? I would like to know what happened with that Filipino girl. Come on, get me a beer. एक्चली आई शुटन् बेपिटिंग यू हम सब एक ही काटिगरी के हैं मैं अपने वारे में बताती हूं in fact my mom was a street walker she was our bread winner yet some days we went without food when I cry to sleep she would cry with me एक दिन मा के साथ एक handsome गाई घर आया मुझे अभी भी याद है कि वो लाल जॉक का डॉल मेरे लिलाया था मुझे उसके साथ भेशते समय मा बहुत रो रही थी और पिता खामोश मुझे अभी मुझे अभाई मुझे अभी कर दो कर दो कर दो कर दो और फिर क्या ओना था आज casus कर दो स्पेटी हिर्टी I was on cloud nine in those days, then others came. I'm going to tell you what I were... I'll tell you... it became the way of life. To cut the crap, I became a street-walker. प्रिटने दीजेकर प्रविता के अधमें, प्रश करिकरेद और में है přुए कि अधमें, कि अधमें यूरेद भी के अधमें, और में है यूह ज़ी है मनुष्य मास की कीमत का पता है मुझे बट कभी खाया नहीं So, what happened with the Filipino? Finally, उसे देकर मेरी घेगी बन चुकी थी वो मुझे बहुत बड़े थे और मैं फस्ट टाइम It's natural अचानक मुझे प्यास रगी मार ड्राइंग रूम पहुचकर फ्रिज को खोला फिर जान लेकर भागया Why? What happened? दोस सर एक तो चीनी का था और दूसरा एक नीग्रो का चरीर को वो खा चुकी थी और मेरे साथ भी बहुँ गतने माना था हर जगा स्त्री के शरी को खाते हैं लोग कम से कम उसने तो पुरुष को खा लिया ग्रेट और उसके बाद उलड़की पुलिस के हाथ ते चड़ गई? पुलिस उसे फॉलो कर रहे थी फो खारे घ्मस Yeah ग्री हो गाल्या तक शब्रुष का अजिए शरी के लिडर हो गया प्यटी विल्टी के लिफ भादा कॅख राया Hare मैंसान कर दो आएंदा आप स्त्री से नहीं डरिंगे मगर सुक देने वाली मशीन मत समझना क्या हुआ बोस? तो तुमने मेरे मन को छो लिया वाई? वाई? I don't know Listen I've seen what happened to the night I've seen So What do you want to do? Listen Best things in life are free And that includes The freedom to choose my partner What do you mean? I'm not ready to sleep with you I insist Son Don't insist Take a walk and get some good air Listen Boss Boss Look Okay I want What do you want to do? I don't know I don't know I don't know I don't know No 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 You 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 कर दो एक खूबसुरत सा आंगन है मेरे लिए मेरा परिवार ही सब कुछ है मैं मेरी बीवी से बहुत प्यार करता हूँ वो मेरी लिए सब कुछ है ये मेरे बीवी है ममु ये मेरे पिताजी है मुझे अपने दोस की तरह देखते है ये मेरी मा है मुझे से जादा वो मेरी बीवी को प्यार करती है ये मेरी क्यूट बहन है शिल्पा मेरा परिवार बहुत खूबसुरत है लेकिन एक ही अफसोस है मेरा कोई बच्चा नहीं है और इसी कारण से घर में सब दुखी है हम बहुत ही कश्ट से गुजर रहे है मा और टाइम है ना भी हाँ मैं तो रेडी होगे हो तुम तयार हो गई हम चले बहुत खूबसुरत दिख रही हो सुबह पांच बचे से तुम इसी के लिए तयार हो रही थी तुम्हें क्या मालों आमें बहुत कुछ होता है करने के लिए ठीक है ठीक है बेटी तुम तायार हो क्या रेडी हूँ तायार हो क्या हां चलो क्या हां मा चलो हां चलो हां पांच आप अ चलो चलो जल्दी चलो मेरे पैर आहा हा ओम श्री भगवान सत्यसाय नाथाय नमहा ओम श्री साय सत्यस्वरूपाय नमहा ओम श्री साय सत्यधर्म परायनाय नमहा ओम श्री साय बरदाय नमहा अरे यह अभी क्यों बुला रहा है हलो अभी क्यों बुला रहे हो यार मैं कुछ जरूरी काम में हूँ मैं मेरी फर्स्ट नाइट मानाने जा रहा हूँ अभी फोन रखना मुझे कुछ जरूरी बात करना है अरे फोन रख बे फोन रख चल हट हमेशा कोई न कोई बाहान बनाता है ममू, ममू, अरे जल्दी आओ हाँ मैं आ रहे हूं रुको ओ मैं गाद, तोड़ा दूर हटो तुम ऐसे कर रहे हूं जैसे पहले रात है हमारे शादी होकर पांच साल हो गए अभी मेरी जाने मन, आज ही तो मंदिर गया थे हम दोनो तुम्हें पता है क्यों, क्योंकि मुझे एक बच्चा चाहिए चलो शुरू करते हैं रुको तो, आज पूचा का पहला दिन है न मा ने बोला है कि हमें नौ दिन और रुकना है अरे नहीं, मा क्या, क्या हुआ क्यों इतना फूल बेड में डाला है, बोलो आपको क्या हुआ कुछ भी तो नहीं तुम क्या कर रहे हो इदर, चलो रोज रोज मंदर जाना और रोज ऐसे भूका बैटना ऐसा क्यों कर रहे हैं अरे, कुछ भी तो नहीं चल रहा है ये क्या हो रहा है अरे, कैसी जिन्दगी है ये मंदिर में जाके एक बच्चे को मांगा था लेकिन अगर रोज ऐसे अलग-अलग सोए तो बच्चा कहा से होगा मेरे दोस्त को बुला दूँ मैं नहीं उठा रहा मैं तुम्हारा फोन उठाने वाले नहीं फागवान कसा नहीं उठाओंगा बेवकुष्क बांदा हाँ बॉल मुझे माफ कर दो मेरे यार मैंने फोन कट किया इसलिए गुसा तो नहीं हो मैं तुमसे कुछ पूछ सकता हूँ आज हम सब मिलके मंदिर में गए थे और एक बच्चे के लिए प्रार्थना की थी लेकिन हम रोज अलग-अलग सो रहे हैं तो बच्चा कहां से होगा मुझे तुमसे बात नहीं करने मैं सुबे फोन करूँगा नहीं अरे नहीं अरे दादी ने मेल भेजा है वो कल यहाँ पर आ रही है अच्छा यह बात है मां आ रही है सासो मां आ रहे है क्या डादी मां अरे अब पताने किसका क्या होने वाला है अरे भगोहन मुझे बचा लो इस मुसीबत से अरे बापे पापा अरे सुनो ना क्या हुआ मैं कल रात पुरा सोया ही नहीं नानी जहां पर भी जाती है सब जगह में प्राब्लम करती है और मैं सोच रहा हूँ अरे कुछ नहीं होगा देखो वह आ रहे कि नहीं बीच बीच में तुम भी ना पापा जब नानी आएगी वह अपनी गाड़ यही पर रोकेगी और खुद चलके आएगी चलो हम जाएंगी अंदर तुम कहा जा रही हो अगर वह आएगी ना तुम्हें छोड़ेगी नहीं अब यहीं रुको तुम ममी आ रही है ममी आ रही है क्या ममी इतनी जल्दी से क्यों चला के आ रही हो हाँ तुम तो जित कर रहे थे कि तुम अपनी पिताजी का गाड़ी नहीं चलाओगे इसलिए मैं चला रही हूँ अरे नानी आपने अपनी बॉड़ी तो बहुत अच्छी तरह रखी है मेरा मतलब है यह बाइक का बॉड़ी है कहा है तुम्हारी वीवी मामी मेरी वीवी अंदर अरति के थालिन आने के लिए गई है और मेरी मव मू भी ठीक है ठीक है ये बाइक जरा पाक कर दे कहीं पर ठीक है ठीक है मामी समल के वे लिब के ज़ याम्들 woke up अपनी को बहौत वारी है समने के अरे अरे पकड़ो यानए कि कैसी हो हाँ मैं ठीक हूँ बस बस और नहीं खा सकते तुम्हें और चाहिए अरे अरे नहीं नानी मैं बॉड़ी मेंटेन कर रहा हूँ क्या आप क्या बोल रही है तुम अपना फिगर बिना खाये मेंटेन मत करो तुम्हें सब कुछ खा के कि वौकिंग योगा एक्सराइज सब कुछ करना पड़ेगा तभी तुम हेल्थी रहा है अरे क्या कह रही हो अरे एक्सराइज करूंगा तो दुखेगा नहीं मुझे क्यों ठीक है ना बेटा कल से मुझे एक चिकन नहीं चाहिए मुझे चार चिकन और 40 अंडे चाहिए ठीक ह मैं कर दूंगा कि और अ कि अ अधायो का नुशासरा जित्त व्रत्ति मिष्ञादा अ धर्ष्टों स्वर्धूंते अबस्तारों विद्विपिसाव प्यामित्रहत्वर्ण। इतने उमर में काय को योगा कर रहे हो बेटी तुम्हें इसके बारे में क्या वालो पुराने दिनों में एक घड़ा पानी लेने के लिए मीलों चलना पड़ता कुवों में से पानी उठाना पड़ता चावल पीसने के लिए पत्थर के उपर पीसना पड़ता हमें कभी थकान हुई ही नहीं हमने कपड़े धोये, बरतन माझे हमने घर साफ किया, घर को सुन्दर बनाया सब कुछ किया हमने ये सब योगा का एक ढंग है अगर हम बदन को इतना स्ट्रेस दे तभी हमें खुशी होगी समझी, पर आजकल है भगवान न्यू जनरेशन पे सब कुछ मशीन पे चलता है आजकल सारी औरते बेरोजगार घर पे बैठी वी होती है तुमें पता है योगा का क्या आलाब है अगर तुम योगा करोगे तुमें डाइबेटीस नहीं होगा बीपी भी नहीं होगा मन एकदम शान्त रहेगा आजकल हर कोई योगा ही करता है यहां पे इसलिए हम वर्ल्ड योगा डे सिलेब्रेट करते हैं सबसे पहले हमें अपने बारे में मालूम रहना है हमें अपनी देश के बारे में कुछ नहीं पता योगा बहुत अच्छा है हर एक exercise का एक scientific reason होता है योगा करने से हमारा शरीर एकदम refresh सा लगता है तुमें समझ में आया तुम अपना सर क्यों हिला रही हो चल जा मैं आ रही हूँ ठीक है मैं नेच जा रहे हूँ तु आना नानी मुझे मालूम है कि बिना किसी बात के तुम नहीं हो यहाँ पर क्या हुआ वो ये बात है बहुत दिनों से एक डाउट है मेरे मन में अगर आत्मिय ग्यान के हिसाब से शरीर और आत्मा अलग अलग है तो ये भूका रहना, भगवान से प्रात्ना करना और एक्सेस करना अपने शरीर को ऐसा परेशन करना ठीक है क्या वो सब करने बिना ही हम खुश रहते हैं न तुम पागल हो शरीर और आत्मा अलग नहीं होता शरीर और आत्मा में काफी कुछ बंधन है आखिर में आत्मा को कहीं जाना ही होगा अगर हम अपने शरीर और मन को त्याग दे तभी हमारी आत्मा उपड़ जाएगी देखा, अगर हम अपने शरीर और मन को त्याग नहीं देंगे तो हमारी आत्मा बाधा बनके अशान्त होती वी यहीं पे मनराती भी रहेगी हमारी आत्मा को शान्त करने के लिए हम भगवान के सारी किताबें पड़े और भगवान की प्राथना करते रहे अगर हमारा शरीर ही स्वचना रहे तो हमारी आत्मा भी नहीं रहेगी हमारी आत्मा जैसी भी हो, हमारी पहचान हमारा शरीर है सासुमा सासुमा, ससुर जी को कौफी चाहिए मैं तयार कर रही हूँ सासुमा, कम चीनी डालो? मुझे मालूम है उस दिन हमने एक सीरे देखा था ना उसमें वो बहु कौफी में काफी चीनी डाली और अपनी ससुर को दिया क्यों वेसे बोल रही हूँ सासुमा, आपको पता है कि ससुर जी एक डायबिटिक पेशन्ट है तो इतना चीनी क्यों मुलाया? उसे कुछ भी मालूम नहीं है, ऐसे ही चोड़ दो पपा, वो पेपर जरा देना, देखना है कि कॉंसा मुवीज है अरे वो मेगा सेरिल चल रहा है, तुम पिक्चर देखना चाहती हो देखो सासुमा, उसके ससुर को डायबिटिस है और उसको जरा ध्यान भी नहीं है सासुमा को मालूम रहना चाहिए, तोड़ा और दोट डाल देदी हू स्यादा उसमें और दोट क्यों डालना है, फिर उनको शुगर के साथ कॉलिस्ट्रोल भी हो जाएगा और उसके बाल पांच एपिसोड के लिए वे हॉस्पिरिल मेरा जाएगा सासुमा को साब मालूम है, ठीक है ? अच्छा, एक बात कहा है लिए लगता है वो लोक दोनों बहुत जगणा कर रहे हैं पापा, आपको पता है, यह सब मेगा सीरिल के बारे में बात कर रहे हैं इन दोनों को लेके एक बड़ा सेरिल बना सकते हैं यह बात तो सच है, अब मैं होती तो बहू को मा डालता, मैं उसको डाल तोड़ती, मैं उसको तपड मागती, उसी बाल खीचती, मैं उसके बाल काटती, मैं इसकी पैर तोड़ देती, मैं उसके हाथ तोड़ कर फैग देती हूँ, पपा, आपकी बीवी की आवाज आदा है या तेरी बीबी ज्यादा चिला रही है और तुम दोनों यहां बढ़के हस रहे थे क्या अच्छा तुम लोग अंदर जगडा कर रहे थे मैंने तो सोचा तुम लोग सीरियल देख रहे थे सासुर जी हम बहां पर जगड़ते थे और आपको लग रहा है कि हम सीरियल लेखते थे क्या वो सीरियल नहीं था क्या वो फिल्म था तो उसमें कौन-कौन थे क्या है सासमा कहा गए कहा जाएंगे जहां पे भी जाएंगे यही आना है वापस चलो चलो चलते हैं हलो कैसे हो मैं ठीक हो तुम कैसे हो ठीक है ठीक है मैं बाद में बात करती हूँ बाई गुटनाइट दादी ए तु किदर जा रही है किदर बैठ यहां पे पैर दबा दे मेरे पांच साल हो गए तुम्हारी शादी के कैसा है तुम्हारा पती वो बहुत अच्छे है मैं तुम्हारे यौन संबंद के बारे में पूछ रही हूँ वो भी टीक है वो एक खोनी में सोते हैं अब में दूसरी खोनी में सोती हैं क्या बकवास है, पागल लोग. ओके, अब बता, तुम्हारा पहला रात कैसा था? दादी, उस दिन जब मैं दूद लेकर गई, जब मैं रूम के अंदर गुसी, तो उन्होंने ग्लास मेरे हाथ से लिया. आगे बोलना. बोल तो रही हो, दादी, जब मैं दूद लेकर अंदर गई, वो अंदर बैटे हुए थे और मैंने उनको दूद दिया. और तिर… अगर धंग से नहीं बोलेगी न, तो… उसके बाद, मैं दूद लेकर अंदर गई न. काम की बाद बोलना जल्दी. वो ही तो दादी, मैं दूद लेकर अंदर गई, वो अंदर बैटे हुए थे, मैंने उनको दूद दिया, उन्होंने दूद पिया, और उसके बाद पता है क्या हुआ? काम काम की बाद, भी मैं बाद, मैंने रहारा र demolस्थाफ चार झाल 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 सब कुछ ठीक है पर कहीं तो कुछ तो गड़बड हुआ है ओके, मैं देख लोगे तू अब जा तीके धादी, गुद नाइट आप सोजाईए नानी, बाई इधर आके बैठ अरे, क्या करे क्या बात है नानी? क्या हुआ? तेरी बीवी के साथ जमता नहीं है यह आपसे किसने का? किसी को मुझे बताने के जुरत नहीं है मैं लोगों के विवहार से उनको पहचानती हूँ पांच साल के शादी के बाद भी यहां पे एक छोटा-मोठा सा एक बात नहीं है यह कैसी बाते कर रही है नानी? जब मैं रिजल्ट पोती हूँ तो यहां पे एक बच्चे के बारे में बात कर रहे हूँ ओ, हैसा क्या? नानी नानी आपको पता है? अव क्या है? मैं और मेरी पतні हम दोनों मिलके कुछ प्लान सोचे हैं वो क्या है हम दोनों फैमिली प्लानिंग किये हुए हैं ओ, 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 ऐमिली प्लानिंग तुमारी शकल से दिखता है कि तुम किसी चीज के लायक ने है बहुत दिखाऊ अपना मेरी तबियत तो ठीक है ना नानी हाँ, तुम्हारे केस में सब कुछ ठीक है शाम को जब आओगे तुम उससे मिल लेना मैं तुम्हें दवाई दूँगी दवाईया? किसके लिए नानी? तुम्हारे लिए तुम एकदम सूखे हो ये क्या कह रही हो? तुम सवाल क्यों पूछ रहे हो? शाम को आके मिलो, मैं सब कुछ अभी नहीं बता सकती जाओ अपने काम तो ठीक है नानी, मैं नहीं जा रहा हूँ मारा बोलने का मतलब क्या है? जाओ यहां से ठीक है, तो मैं निकल रहा हूँ अरे नानी, संभाल के बैठो, मुझे मालू है कहाँ पे जाना है? दाए या बाए? तुम से बोलो ना दाए लेने के लिए दाए चलो बस बस, ऐसे, ऐसे तुम ऐसे क्यों चला रहे हो? तुम ऐसे क्यों चला रहे हो? तुम मैं ताकत बिल्कुल नहीं है अरे वोट खराब, उतमे धम से चलाना पड़े तुम से चला सकोगे या मैं चला नानी, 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 नानी अरे वो कहां गई? वो यहां पे तो नहीं दिख रही नानी नानी नानी, मुझे अकेला छोड़के कहां गई नानी अगर कोई जानवर मुझे आके खाए तो मेरी बीवी का क्या होगा? अरे नानी मेरी नानी, कहां हो नानी? अरे मेरी नानी, वो कैसी प्लान के बारे में बात कर रही थी? अगर धनिया चाहिए था, तो मैं बाजार से लेके आके देता अरे मैं गिर जाओंगा मेरी नानी आप कहा हो, नानी, ज़रा जल्दी आ जाओ नानी ए, नीचे उतरो हाँ, दीरे से तुम डरो मत, मैं हूँ ना यहां पे, उतरो नीचे कहा गई थी, मैं डर गया तुम उतरते क्यों नीचे? पहले ये बताओ, मुझे छोटके क्यों गई? पहले तु नीचे उतरो, वो सब मैं बाद में बताती हूँ, उतरो नीचे एक काम की जिए, यहां पे आए, चलो चलो यहां पे, यहां पे तुम्हें मालूम है, तुम्हारे नाना जी कितने महान थी? अरे, नाना के बारे में बात करेंगे पता है, वो हाथ में उठाके, अपने कंधे पे रखे चले थे, बस, बस, आभी एक काम कीजिये ना खूदो वास, तुम्हें इतना डर क्यों लग रहा है, एक लकडी लेके मारों गी ना तुम्हें कडी पता चीए थी? बोला होता तो बाजार से खरीट के लाता ना मुझे पता है कडी पता क्या है, आरे बाजार से लाके देता था ना ऐसे कडी पता मार्केट में नहीं मिलता, वो सब ऐसे जंगलों में मिलता है अरे, कैसा दिन देखना पड़ा, हे भगवान, ये लड़के को तो कुछ भी नहीं पता है तुम बस थोड़े दर के लिए चुप देखना चलो अब जल्दी चलते हैं तुम्हें देखने में तोड़ रही हूँ, चलो हाथ देखना चलो उठो बस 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 उठ जाओ वेरिको, बस कैसे आदमी तो, चलो निकलो, बस अराम से, मुझे कस के पकर लो कभी-कभी जिन्दगी में ऐसी चीज़े होती है, यही तो जिन्दगी है, तुम इतने जवान हो और तुम में ताकत बिल्कुल नहीं है, शरम की बात है नानी, यही तुम्हें इतने देश से दून रही थी, अच्छा मुआ मिल गए रहे गुट-गुट-गुट नानी, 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 अरे नानी, मेरी नानी, यह सूखे पत्ते चाहिए थी और इसके लिए मैंने मेरे हड़ी तोड़ी सब कुछ ठेक हो जाएगा, मुझे मिल गया ना यह मुझे बस घर चलना है मुझे सब कुछ मालग है, इसलिए तो कर रहे है चलो, जल्दी चलते है, चलो अब तो सिर्फ दो ही जड़ी बूटी मिले है, अब तो और 108 चाहिए नानी, यह क्या बोल रही हो, मुझे लगता नहीं कि वो सब मिलने तक मैं जिन्दा रहूँगा बेटा, जीना और मरना हमारे हाथ में नहीं ही, ओके ओके चलो, चलते हैं, चल, पकड़ लो मुझे, चल, तुम क्यों ऐसे हो, चल, अराम से, अराम से, तीरे, चाहड मत भीख देना यह देखो, यह देखो, यहाँ पे कुछ है, यह बाला पत्ता भी तो लेना ही है, चलो, लेलो, लेलो, बेफकुफ, अगर मैं वो जाट तोड़ लू, तो तुम्हारे पास जो भी हो, वो भी चला जाएगा, ऐसा क्या, ठीक है, अगर तुम कहरे ही हो, तो, निकलो, चलो, आ इस्ता इस्ता, यह पकड़ लें, पकड़ के चलो न, मेरी मा को अगर यह पता चला, तो वो बहुत दुखी होगी, वो रोएंगी, अहाँ, बखवास मत करो, चलो, नानी, मुझे और चला नहीं जाता, नानी, सुनो, तुम्हें करना होगा, मैं ऐसे पहले कभी नहीं किया मेरा पूरा शरीर, मेरी सब हट्डिया दुख रही है, मुझे और चला नहीं जायेगा, नानी, जल्दी चलो घर पहुँचना है, अहाँ, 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 तुम ऐसे रो क्यों रहे हो, तुम बात को और बिगाड़ो बाती, कुछ नहीं हुआ, सब कुछ ठीक है थोड़ी दे सहलो से तुमसे बोला है ऐसे रोना नहीं, तुम तो ऐसे रोने से छट नीचे आ गया ममी, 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 बोलो, क्या चेहिए तुम्हें, तुम कुछ दवा बना रहे हैं, क्या तुम्हें दिख नहीं रहा है, हाँ, दिख तो रहा है, लेकिन वो क्यों चिला रहा है उसको शैट से पीठ में दर्द है वो इतना क्यों चिला रहा है, वो दवा कैसे लेगा उसको खाना पड़ेगा अच्छा ये बार ये तो दवा के लिए नहीं है तुम ऐसे ही खाये जा रही हो मुझे मालूम है क्या करना है ममी इसे भी शामिल कर लो ना नहीं उतना बस है ममी इसे भी शामिल कर लो ना उसे शायद सर्वेट पड़ेगी ए तु मुझे मत सिखा, मुझे मालू मैं रुको, मैं आ रही हो अरे ममू, तुम आ गई, बहुत अच्छा हुआ अरे बाब, तुम्हें क्या हुआ अरे मुझे सहा नहीं जाता अरे, ऐसी केसी हो गया अरे, हमारा क्या होगा, सीधा खड़ा भी तो नहीं हो सकता अरे, जब नानी यहाँ पर आये थी, तब मुझे पता था ऐसा कुछ होगा अब देखो, मैं सीधा खड़ा भी नहीं हो पा रहा अरे, दुख रहा है, दुख रहा है, ममू दादी अरे, ममू, कुछ करो, नहीं, दर्द हो रहा है क्या हो अरे, तुम्हें, तुम्हें क्या हुआ, तुम्हें क्या हुआ मैंने कहा था ना, मैं तुम्हें साथ नहीं आओंगा, फिर भी तुम मुझे लेके चली, अरे, अब दर्द से बहुत परेशान हुँ, नहीं हो सकता मुझे, कोई तुम कुछ करे, नानी, ममू, इतना सब कुछ करके, तुम मुझसे पूछ रही हो, कि क्या हुआ, अरे, क्या बुली बाद, क्या बात है, मा? अब इसे ढख से बढ़ो, समल के नीचे ने गिरनाजी, अब तुम उसके उपर चड़ो, क्यो दादी? क्यो, चड़ो उपर उसके, हे बागवान, अब उसके पीट पर पैर लगाओ, मैं कैसे कर सकती हूँ, जैसे बोल रियंक करो, हे बागव आपने उन पर चड़ने के लिए बिला इक ही बार किया मैंने और देखिए अभी क्या हुआ हे बगवान बगवान कुछ नहीं हुआ उसे है हे बगवान हे बगवान हे बगवान मार खाईगी मेरे हाथ से उनको देखो न दादी मा इधर देना वो ममी तुम इसे देना चाहती हो आरे उन्हें देखो न मा, तुम ये दवाई इस हालत में देना चाहती हो, नहीं मा, उसे देना है अभी, ए बगवान, मुझे इस पर तरस आ रही है, सिर्फ एकी स्पून देना मा, तुम्हारे पास दिमाग ये, एक स्पून उसे दे दो, अभी कि एफ ए बहर, जाए जारी के लिए डूत, थेरख बगवान, बेचा, भी की अभी के उसोरे गवान, रो excited, जा जाए गए अँजा है, जाए ये टो, उसे, जाए पर दोचुन खोलाई, जाएवी उसे बगवान, भी के अएवान, भी को भी किस अर्वान धीग्या इस द को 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 बिटा उठो क्या दादी तुम्हें कुछ आवाज सुनाए दे रहे क्या कहीं से दादी ये क्या नाय आवाज अमने घर में ए बगवान मैंने क्यों तुमसे ये सवाल पूछा टीके दादी अरे तुम्हें इतनी शर्मा क्यों रही हो एक गलाज पानी लाओ अरे पानी अब मैं तुमको ही बोला मैंने ठीक है अभी लाता हूँ तुम इस तर मुझे घूर क्यों रही है मा लगता है मैंने कुछ गलती किये तुमने छोटी गलती किये हे दवाई किदर है दवाई कौन से दवाई मा हाँ वही दवाई जो हमने पर्सों बनाई थी समझे अच्छा वो दवाई वो मेरे पास नहीं है मा वो तो मैं और तुमने दो दिन पहले तियार किये थे न वही दवाई तुमें नहीं मालूम है क्या मा मुझे विश्वास करो बेटा मा मैं अन्जाने में कर दिया इसे तुम किसी को मत बताना वो दवाई इतनी अच्छी थी कि मैंने पूरा का पूरा खा लिया मा शिट या बेशर्मो वाली बात तुमें नहीं मालूम मैंने ओ दवाई क्यों बनाई पापा पानी हाँ बेठा मैंने तो बस इतना ही पानी मांगा था यह ऐसे पिना है यह ग्लास में लाओ अभे अनपडगवार तुम भी न मैं खुद निराज बेटा हूं और तुम उपर से भी इसे और परिशान करें यह मेरे सर पर रखो अरे